Top five best bikes in India under two lakhs. नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे हो आप लोग? आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ top five best bikes in India under two lakhs. तो आज यानी कि सितंबर में आप लोगों का बजट है दो लाख तक ऑन रोड प्राइस रेंज का, तो ऐसे में कौन सी ऐसी पांच बेस्ट बाइक्स है जो आप लोगों के लिए बेस्ट चॉइस हो सकती है, वो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेट नहीं करते हैं एंड स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। तो नंबर पाँच पर है हीरो एक्सपल्स 200 4V। ये एक एडीवी बाइक है और ये बाइक एक परफेक्ट चॉइस है अगर आप लोगों को एडवेंचर टूरिंग करनी है या फिर अगर आप लोगों को लॉन्ग बाइक राइड करनी है और आप लोगों का बजट है दो लाख तक ऑन रोड प्राइस रेंज का, तो ऐसे में ये बाइक सबसे बेस्ट चॉइस है क्योंकि आप लोग इसको सिटी में तो चला सकते हो बट ख़राब रास्तों पर आप लोग इसको आराम से चला भी सकते हो और कंट्रोल भी कर सकते हो। प्लस इसका इंजन अच्छा माइलेज भी डिलीवर करता है जो आप लोगों को लॉन्ग राइड के टाइम पे थोड़ा सा अफोर्डेबल ऑप्शन भी प्रोवाइड करेगा। इसके अंदर आप लोगों को ऑल न्यू 199.6 सीसी का ऑयल कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 18.8 bhp का एंड 17.35 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 40 से लेकर 42 kmpl के बीच में। इंजन की रिफाइनमेंट अच्छी है और न्यू इंजन और भी ज़्यादा स्मूथ हो गया है। और हाँ, सेम इंजन के साथ एक और बाइक आती है, अगर आप लोगों का बजट थोड़ा सा और कम है तो आप लोग उसके लिए भी जा सकते हो, जिसका नाम है एक्सपल्स 200 T4V। But वो बाइक का लुक है स्क्रैम्बलर बाइक जैसा, तो अगर आप लोगों को सेम इंजन के साथ थोड़े से डिफरेंट लुक वाली बाइक चाहिए तो आप लोग उसके लिए भी जा सकते हो। दोनों भी बाइक्स का latest on road price range है मेरे यहाँ पर, मीन्स की थाने महाराष्ट्र में one lakh and fifty six thousand से लेकर one lakh and ninety thousand XPulse two hundred four V के टॉप मॉडल का। और ये बाइक की सीट हाइट थोड़ी सी ऊपर है जिसके वजह से मैं भी शॉर्टर राइडर को थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, बट इसका सस्पेंशन सेटअप अच्छा है और आपकी सेफ्टी के लिए आप लोगों को ये बाइक के अंदर सिंगल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा। और ये बाइक का वेट है 158 केजीज का। अगर आप लोगों को कम्यूटर बाइक चाहिए तो आप लोग हीरो एक्सट्रीम 200 4V के लिए भी जा सकते हो या फिर हीरो एक्सट्रीम 160 R 4V के लिए भी जा सकते हो। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर चार पर है होंडा हॉर्नेट 2.0।
ये एक कम्यूटर बाइक है और डेढ़ लाख से लेकर दो लाख के ऑन रोड प्राइस रेंज के अंदर ये सबसे बेस्ट कम्यूटर बाइक मैं बोल सकता हूँ, क्योंकि ये बाइक ऑल राउंडर है। ये बाइक दिखने में अच्छी लगती है, इसके अंदर आप लोगों को लेटेस्ट मॉडर्न फीचर्स भी अच्छे मिल जाएंगे, प्लस इसकी बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है और इसके अंदर एक अच्छा इंजन मिलता है जो स्मूथ होने के साथ साथ आप लोगों को अच्छा माइलेज भी डिलीवर करेगा। लाइक होंडा हॉर्नेट 2.0 में आप लोगों को 184.4 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 17.03 bhp का एंड 16.1 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। ये बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 44 से लेकर 46 kmpl के बीच में। इसका इंजन स्मूथ है एंड लॉन्ग लास्टिंग भी है, प्लस इसकी सीटिंग पोजीशन कंफर्टेबल है और इसकी सीट हाइट भी लो होने के वजह से सब लोग ये बाइक के ऊपर बैठ के आराम से ये बाइक को चला भी सकते हैं और कंट्रोल भी कर सकते हैं। ये सब चीज़ों के साथ साथ अगर आप लोगों को ये बाइक को कभी कभार लॉन्ग राइड पर लेके जाना है तभी भी आप लोगों के लिए ये बाइक अच्छा चॉइस हो सकती है। हॉर्नेट का latest on road price range है मेरे यहाँ पर one lakh and sixty seven thousand से लेकर वन लाख एंड सेवेंटी थाउजेंड के बीच में। सेम इंजन के साथ आप लोगों को एक और बाइक मिल जाएगी। अगर आप लोगों को एडीवी बाइक पसंद है तो आप लोग होंडा CB 200X के लिए भी जा सकते हो, जिसका latest on road price range थोड़ा सा ज़्यादा है ये बाइक से, like one lakh and seventy eight thousand से लेकर वन लाख एंड एटी थाउजेंड के बीच में। ये बाइक का वेट है वन फोर्टी टू के जिसका, और आपकी सेफ्टी के लिए आप लोगों को ये बाइक के अंदर सिंगल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर तीन पर है रॉयल एनफील्ड हंटर 350। ये एक क्रूजर बाइक है और अगर आप लोगों को एक ट्रस्टेबल एंड अच्छे इंजन वाली बाइक चाहिए सो ये बाइक मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा। उतना ही नहीं, ये बाइक सबसे कंफर्टेबल भी है ये प्राइस रेंज के अंदर। सो अगर आप लोगों को अच्छा कंफर्ट देने वाली भी बाइक चाहिए सो ये बाइक आप लोगों के लिए सबसे बेस्ट चॉइस हो सकती है। हंटर 350 में आप लोगों को 349 सीसी का air and oil cool engine मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 20.2 bhp का एंड 27 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। ये बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 35 से लेकर 38 kmpl के बीच में। इसका इंजन स्मूथ है और इंजन की रिफाइनमेंट भी बहुत ही अच्छी है, प्लस आपको ये बाइक चलाने में मज़ा भी आएगा। हंटर का वेट है 181 के जिसका, और आपकी सेफ्टी के लिए आप लोगों को इसके टॉप मॉडल में ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा। हंटर 350 का प्राइस रेंज जस्ट रिसेंटली थोड़ा सा और बढ़ा है और इसका latest on road price range है मेरे यहाँ पर one lakh and eighty eight thousand से लेकर टू लाख एंड सेवनटीन थाउजेंड के बीच में। और इसके अंदर आप लोगों को अभी से दो मॉडल्स मिल जाएंगे जिसके अंदर आप लोगों को ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा।
ये बाइक सिटी में चलाने के लिए as well as long distance travelling करने के लिए अच्छा चॉइस है। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर दो पर है TVS Apache 204V। ये एक कम्यूटर बाइक है और ये बाइक यंगस्टर्स के लिए या फिर कॉलेज स्टूडेंट्स के लिए अच्छा चॉइस हो सकती है, क्योंकि ये बाइक दिखने में अच्छी लगती है। इसके अंदर आप लोगों को सारे लेटेस्ट मॉडर्न फीचर्स मिल जाएंगे, प्लस वो सब चीज़ों के साथ साथ आप लोगों को एक अच्छा एंड स्मूथ इंजन मिल जाता है जो अच्छी परफॉर्मेंस के साथ साथ आप लोगों को अच्छा माइलेज भी डिलीवर करता है। लाइक अपाची 204V में आप लोगों को 197.75 सीसी का ऑयल कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 20.54 bhp का एंड 17.25 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और यह इंजन माइलेज डिलीवर करता है 38 से लेकर 40 kmpl के बीच में। इसके इंजन की रिफाइनमेंट बहुत ही अच्छी है और ये इंजन के अंदर से आप लोगों को बहुत ही कम वाइब्रेशन भी मिलेंगे। बाइक की सीटिंग पोजीशन ज़्यादा एग्रेसिव नहीं है और सिटी में चलाने के लिए ये बाइक अच्छा चॉइस है और पिलियन के लिए भी ये बाइक कंफर्टेबल है। इसका latest on road price range है मेरे यहाँ पर one lakh and seventy five thousand से लेकर one lakh and seventy six thousand के बीच में। अभी से अपाची 204V में आप लोगों को ओनली एक ही मॉडल मिल जाएगा जिसके अंदर आप लोगों को dual channel ABS, riding modes और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जैसे अच्छे लेटेस्ट मॉडर्न फीचर्स मिल जाएंगे। अपाची का वेट है 152 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आप लोगों को ये बाइक के अंदर ड्यूअल चैनल ABS का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप लोगों को एक कंफर्टेबल बाइक चाहिए तो आप लोग TVS Ronin के लिए भी जा सकते हो जो TVS की क्रूजर बाइक है, बट मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा अपाची 204V क्योंकि ये बाइक मेरे हिसाब से वैल्यू फॉर मनी बाइक है दो लाख के ऑन रोड प्राइस रेंज के अंदर। तो चलिए अभी फाइनली बात करते हैं नंबर एक के बाइक के बारे में। तो नंबर एक पर है बजाज पल्सर NS 200। ये एक नेकेड स्पोर्ट्स बाइक है और ये बाइक एग्रेसिव राइडर के लिए सबसे बेस्ट चॉइस है या फिर कॉलेज स्टूडेंट्स के लिए या फिर यंगस्टर्स के लिए भी बहुत ही अच्छा चॉइस है क्योंकि इसका इंजन सबसे बेस्ट पावर जनरेट करता है ये प्राइस रेंज के अंदर। उतना ही नहीं, ये बाइक के अंदर यानी कि इसके लेटेस्ट 2024 के मॉडल्स के अंदर आप लोगों को वो सारी चीज़ें मिल जाती है जो इसके ओल्डर मॉडल में मिसिंग थी, जिसके वजह से लोग थोड़ा सा हिचकिचाते थे ये बाइक लेने से। बट अभी से आप लोगों को वो प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि NS 200 में अभी से आप लोगों को fully digital instrument cluster, LED headlight और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जैसे अच्छे लेटेस्ट मॉडर्न फीचर्स मिल जाएंगे।
एन एस टू हंड्रेड का latest on road price range है मेरे यहाँ पर one lakh and seventy one thousand से लेकर वन लाख एंड नाइन्टी थाउजेंड इसके टॉप मॉडल का। अब से ये बाइक बहुत ही अच्छा चॉइस बन गई है। अगर आप लोगों को एक पावरफुल बाइक चाहिए दो लाख के ऑन रोड प्राइस रेंज के अंदर, सो मैं इसको ऐसे भी बोल सकता हूँ कि ये इस प्राइस रेंज के अंदर बहुत ही अच्छा चॉइस है। एन एस टू हंड्रेड में आप लोगों को one ninety nine point five C C का लिक्विड कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 24.5 bhp का एंड 18.74 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। ये बाइक के अंदर छह गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 33 से लेकर 36 kmpl के बीच में। ये बाइक के गियर्स बहुत ही स्मूथली शिफ्ट होते हैं और बाइक की सीटिंग पोजीशन भी अच्छी है। प्लस लेडी पिलियन के लिए भी ये बाइक कंफर्टेबल है। ये बाइक का वेट है 168 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आप लोगों को ये बाइक के अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा। तो guys that's it from my side. अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहेगा तो please do like and subscribe to our channel. अगर आप लोगों को किसी भी बाइक से रिगार्डिंग कोई भी तरीके का डाउट रहेगा तो आप लोग नीचे comment कर सकते हो। Thank you so much guys for watching. Bye bye and congratulation for your new bike.